पद्म पुराण की सृष्टि खंड में मार्कंडेय जी के दीर्घायु होने की कथा और श्री रामचंद्र जी का लक्ष्मण और सीता के साथ पुष्कर में जाकर पिता का श्राद्ध करना तथा आज गंध शिव की स्तुति करके लौटना। भीष्म जी ने पूछा, मुनि, मार्कंडे जी ने वहाँ भगवान श्री रामचंद्र जी को किस प्रकार उपदेश दिया तथा किस समय और कैसे उनका समागम हुआ? मार्कंडे जी किसके पुत्र हैं? वे कैसे महान तपस्वी हुए तथा उनके इस नाम का क्या रहस्य है? महामुनि, इन सब बातों का यथार्थ रूप से वर्णन कीजिए। तो पुलस्त जी ने कहा, राजन, मैं तुम्हें मार्कंडे जी के जन्म की उत्तम कथा सुनाता हूँ। प्राचीन कल्प की बात है, मृकंडु नाम से विख्यात एक मुनि थे, जो महर्षि भृगु के पुत्र थे। वे महाभाग मुनि अपनी पत्नी के साथ वन में रहकर तपस्या करते थे। वन में रहते समय ही उनके एक पुत्र हुआ। धीरे धीरे उनकी अवस्था पाँच वर्ष की हो गई। वे बालक होने पर भी गुणों में बहुत बड़ा चढ़ा था। एक दिन जब वे बालक आँगन में घूम रहा था, किसी सिद्ध ज्ञानी ने उसकी ओर देखा और बहुत देर तक ठहरकर उसके जीवन के विषय में विचार किया। बालक के पिता ने पूछा, मेरे पुत्र की कितनी आयु है? सिद्ध बोला, मनीश्वर, विधाता ने तुम्हारे पुत्र की जो आयु निश्चित की है, उसमें अब केवल छह महीने और शेष रह गए हैं। मैंने ये सच्ची बात बताई है, इसके लिए आपको शोक नहीं करना चाहिए। भीष्म, उस सिद्ध ज्ञानी की बात सुनकर बालक के पिता ने उसका उपनयन संस्कार कर दिया और कहा, बेटा, तुम जिस किसी मुनि को देखो प्रणाम करो। पिता के ऐसा कहने पर वह बालक अत्यंत हर्ष में भरकर सबको प्रणाम करने लगा। धीरे धीरे पाँच महीने पच्चीस दिन बीत गए। तंतर निर्बल स्वभाव वाले सप्तऋषिगण उस मार्ग से पधारे। बालक ने उन्हें देखकर उन सबको प्रणाम किया। सप्तऋषियों ने उस बालक को आयुष्मान भाव सौम्य कहकर दीर्घायु होने का आशीर्वाद दे दिया। इतना कहने के बाद जब उन्होंने उसकी आयु पर विचार किया, तब पाँच ही दिन की आयु शेष जानकर उन्हें बड़ा भय हुआ। वे उस बालक को लेकर ब्रह्मा जी के पास गए।
और उसे उनके सामने रखकर उन्होंने ब्रह्मा जी को प्रणाम किया। बालक ने भी ब्रह्मा जी के चरणों में मस्तक झुकाया। तब ब्रह्मा जी ने ऋषियों के समीप ही उसे चिरायु होने का आशीर्वाद दिया। पितामह का वचन सुनकर ऋषियों को बड़ी प्रसन्नता हुई। तत्पश्चात ब्रह्मा जी ने उनसे पूछा, तुम लोग किस काम से यहाँ आए हो? तथा ये बालक कौन है, बताओ। तो ऋषियों ने कहा, ये बालक मृकंडु का पुत्र है। इसकी आयु क्षीण हो चुकी है। इसका सबको प्रणाम करने का स्वभाव हो गया है। एक दिन देवा तीर्थ यात्रा के प्रसंग से हम लोग उधर जा निकले। ये पृथ्वी पर घूम रहा था, हमने इसकी ओर देखा और इसने हम सब लोगों को प्रणाम किया। उस समय हम लोगों के मुख से बालक के प्रति ये वाक्य निकल गया, चिरायु भाव पुत्र। बेटा, चिरंजीवी हो वो, आपने ही भी ऐसा ही कहा है। अतः देव, आपके साथ हम लोग झूठे क्यों बने? ब्रह्मा जी ने कहा, ऋषियों, ये बालक मार्कंडे आयु में मेरे समान होगा। ये कल्प के आदि और अंत में भी श्रेष्ठ मुनियों से घिरा हुआ सदा जीवित रहेगा। तो पुलस्त्य जी कहते हैं, इस प्रकार सप्त ऋषियों ने ब्रह्मा जी से वरदान दिलवाकर उस बालक को पुनः पृथ्वी तल पर भेज दिया और स्वयं तीर्थ यात्रा के लिए चले गए। उनके चले जाने पर मार्कंडे अपने घर आए और पिता से इस प्रकार बोले, तात, मुझे ब्रह्मवादी मुनि लोग ब्रह्मलोक में ले गए थे। वहाँ ब्रह्मा जी ने मुझे दीर्घायु बना दिया। इसके बाद ऋषियों ने बहुत से वरदान देकर मुझे वहाँ भेज दिया। अतः आपके लिए जो चिंता का कारण था वह अब दूर हो गया है। मैं लोककर्ता ब्रह्मा जी की कृपा से कल्प के आदि और अंत में तथा आगे आने वाले कल्प में भी जीवित रहूँगा। इस पृथ्वी पर पुष्कर तीर्थ ब्रह्मलोक के समान है। अतः अब मैं वहीं जाऊँगा। मार्कंडे जी के वचन सुनकर मुनि श्रेष्ठ मृकंडु को बड़ा हर्ष हुआ। वे एक क्षण तक चुपचाप आनंद की सांस लेते रहे। इसके बाद मन के द्वारा धैर्य धारण कर इस प्रकार बोले, बेटा, आज मेरा जन्म सफल हो गया तथा आज ही मेरा जीवन धन्य हुआ है, क्योंकि तुम्हें संपूर्ण जगत की सृष्टि करने वाले भगवान ब्रह्मा जी का दर्शन प्राप्त हुआ है। तुम जैसे वंशधर पुत्र को पाकर वास्तव में मैं पुत्रवान हुआ हूँ। वत्स, जाओ, पुष्कर में विराजमान देवेश्वर ब्रह्मा जी का दर्शन करो।
उन जगदीश्वर का दर्शन कर लेने पर मनुष्य को बुढ़ापा और मृत्यु का द्वार नहीं देखना पड़ता। उन्हें सभी प्रकार के सुख प्राप्त होते हैं तथा उनका तप और ऐश्वर्य भी अक्षय हो जाते हैं। तात जिस कार्य को मैं भी नहीं कर सका, मेरे किसी कर्म से जिसकी सिद्धि नहीं हो सकी, उसे तुमने बिना यत्न के ही सिद्ध कर लिया। सबके प्राण लेने वाली मृत्यु को भी जीत लिया। अतः दूसरा कोई मनुष्य इस पृथ्वी पर तुम्हारी समानता नहीं कर सकता। पाँच वर्ष की अवस्था में ही तुमने मुझे पूर्ण संतुष्ट कर दिया। अतः मेरे वरदान के प्रभाव से तुम चिरंजीवी महात्माओं के आदर्श माने जाओगे। इसमें तनिक भी संदेह नहीं है। मेरा तो ऐसा आशीर्वाद है ही। तुम्हारे लिए और सब लोग भी यही कहते हैं कि तुम अपनी इच्छा के अनुसार उत्तम लोकों में जाओगे। पुलस्त्य जी कहते हैं, इस प्रकार ऋषियों और गुरुजनों का अनुग्रह प्राप्त करके मृकंडो नंदन मार्कंडे जी ने पुष्कर तीर्थ में जाकर एक आश्रम स्थापित किया, जो मार्कंडे आश्रम के नाम से प्रसिद्ध है। वहाँ स्नान करके पवित्र होकर मनुष्य वाजपेयी यज्ञ का फल प्राप्त करता है। उसका अंतःकरण सब पापों से मुक्त हो जाता है तथा उसे दीर्घ आयु प्राप्त होती है।